नमस्कार दोस्तों, I am sure कि रिसेंटली आपने कुछ कंट्रोवर्सी सुना होगा जो अभी नए चीफ मिनिस्टर बने हैं पंजाब के भगवंत मान जी और होम मिनिस्टर जो हैं अमित शाह, दोनों के बीच में कुछ कंट्रोवर्सी हो गई है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा है कि चंडीगढ़ के अंदर जो एम्प्लॉयज हैं वो डायरेक्टली अब सेंट्रल सर्विसेज रूल्स के अंदर आएंगे। ये आप देख सकते हो, Chandigarh employees to be under central services rules, Amit Shah ने ऐसा कहा है। तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, किस पे क्या इंपैक्ट आएगा, पूरा मामला क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। अभी तक अगर आप सोच रहे थे कि studyiq पर जो UPSC का कोर्स है आपको लेना है, नहीं ले पाए, सबसे बड़ा मौका है अभी, क्योंकि यहां पर सिर्फ डबल नाइन डबल नाइन में, मतलब कि जो पहले कोर्स बीस हजार का हुआ करता था, अब फिफ्टी परसेंट ऑफ डायरेक्टली आपको मिलेगा, प्लस डबल वैलिडिटी। ये सिर्फ कल तक के लिए लागू है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक के लिए लागू है। आपको हमारे वेबसाइट पर जाना है या फिर ऐप पर जाना है, वहां पर कोड इस्तेमाल कर सकते हैं अंकित फ्लैश, और इससे आपको जो डबल वैलिडिटी है, जो पूरा ऑफर है वो मिल जाएगा। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम यहां पर देखेंगे अभी एग्जैक्टली हुआ क्या है। जैसे कि आपको पता होगा पंजाब के अंदर रिसेंटली चुनाव हुए थे, जो आम आदमी पार्टी है वो जीत कराई। अभी कुछ ही दिन हुआ था यहां पर भगवंत मान जी चीफ मिनिस्टर बने थे, लेकिन सेंटर और स्टेट के बीच में काफी बड़ा टसल हो गया है। जो चीफ मिनिस्टर है भगवंत मान, उनका यहां पर कहना है कि मैं प्रोटेस्ट करूंगा फ्रॉम स्ट्रीट टू पार्लियामेंट, मतलब एक प्रकार से थ्रेटन कर रहे हैं कि मैं सड़क पर आऊंगा, प्रोटेस्ट करूंगा। और ये इसलिए किया जाएगा क्योंकि अमित शाह जी ने ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च को एक अनाउंसमेंट किया था, जिसकी वजह से यहां पर जो एम्प्लॉयज हैं चंडीगढ़ के वो यूनियन टेरिटरी, मतलब कि वो सेंट्रल सर्विसेज रूल के अंदर आ जाएंगे। अभी क्या है, जो पंजाब सर्विसेज रूल है उसके अंदर वहां के एम्प्लॉयज आते हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा, सब कुछ समझ में आ जाएगा। लेकिन ये आप ट्वीट देख सकते हो भगवंत मान जी का, उनका कहना है central government has been step wise imposing officers and personnel from other states, मतलब कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर यहां पर जो ऑफिसर्स हैं वो होने चाहिए पंजाब के और हरियाणा के, लेकिन उसके अलावा काफी लंबे समय से जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो बाहर से ऑफिसर्स को लाकर चंडीगढ़ में रखती है, जो कि गलत है। और it goes against the letter and spirit of Punjab reorganisation act 1966। इसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा कि ये एग्जैक्टली है क्या। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस और अकाली दल, मतलब बाकी के भी जो पार्टीज हैं वो भी आम आदमी पार्टी के साथ खड़े हुए हैं इस मामले में, और उनका कहना है कि यहां पर एक बहुत बड़ा झटका है पंजाब के अधिकार के लिए। इनफैक्ट जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं प्रकाश सिंह बादल, उनका यह कहना था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो पंजाब का जो राइट है चंडीगढ़ के ऊपर उसको वो छीनना चाहती है, ये यहां पर उनका कहना है। चलिए पहले हम देखते हैं यह अनाउंसमेंट है क्या, मतलब ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्यों लाया, ये हमें पहले समझना पड़ेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ आपको पता है यूनियन टेरिटरी है, राइट, यूटी में आता है। तो वहां पर जितने भी एम्प्लॉयज हैं, चाहे आपका टीचर्स हो गए, जितने भी एम्प्लॉयज हैं वो इस समय पंजाब सर्विसेज रूल्स के अंदर आते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर जो अमित शाह हैं, अमित शाह जी ने अनाउंस ये किया है कि अब से सेंट्रल रूल अप्लाई होगा उनके ऊपर, जिसकी वजह से सेंटर का जो रूल है, सेंट्रल सर्विसेज के जो बेनिफिट्स हैं वो उनके एम्प्लॉयज को मिल पाएंगे। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो, पहले जो रिटायरमेंट एज हुआ करता था चंडीगढ़ के अंदर एम्प्लॉयज का वो था 58 इयर्स, क्योंकि पंजाब सर्विसेज रूल्स लगता था। लेकिन क्योंकि सेंट्रल रूल लगेगा इसकी वजह से यहां पर जो रिटायरमेंट एज है वो बढ़कर 60 इयर्स हो गया है। ये एक बेनिफिट मिलेगा। फिर दूसरा, जो वुमेन एम्प्लॉयज होती थी उनको एक साल का छुट्टी लीव मिलता था फॉर द चाइल्ड केयर, मतलब कि जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, जो बच्चा हुआ है, तो उनको देखभाल करने के लिए यहां पर उनको एक साल का लीव दिया जाता था पंजाब के रूल्स के अंदर। लेकिन क्योंकि सेंट्रल रूल्स के अंदर दो साल का प्रोविजन है, इसलिए अब उनको दो साल की लीव मिला करेगी। तो ये कुछ ये कुछ बेनिफिट्स हैं बेसिकली यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बताया, जिसकी वजह से हमने ये लाया है। इसके अलावा ये जो ये जो मांग की जा रही थी कि सेंट्रल सर्विसेज रूल्स के अंदर आना चाहिए, ये पिछले 20-25 साल से ऐसा कहना है कि मांग की जा रही थी और इसलिए किया गया। देखिए यहां पर जो बाकी के पार्टीज हैं, जो आम आदमी पार्टी हो गई, कांग्रेस हो गई, उनका कहना है कि इसके पीछे पॉलिटिक्स है। अगर आपको याद होगा पिछले साल दिसंबर के महीने में म्युनिसिपल पोल हुआ था। चंडीगढ़ एक यूटी है, शहर है, वहां पर म्युनिसिपल इलेक्शन हुआ था, जिसमें बीजेपी को एक बड़ा झटका मिला था आम आदमी पार्टी से। कहने का मतलब यह है कि जो चंडीगढ़ अगर आप देखोगे तो वहां पर काफी बड़ा स्ट्रांग होल्ड माना जाता है बीजेपी का। बीजेपी हमेशा से जीतती आई है, लेकिन आम आदमी पार्टी का बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था। लेकिन ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि बीजेपी ने समहाउ उन्होंने मैनेज कर लिया, जो मेयर का पोस्ट होता है वो बीजेपी के पास गया, क्योंकि उसमें कुछ एक वोट जो है इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया गया था, फिर बाद में कुछ कंट्रोवर्सी हुई, लेकिन बीजेपी के पास मेयर का पोस्ट चला गया। लेकिन आम आदमी पार्टी ने उस समय पिछले साल मेयर जो म्युनिसिपल पोल था उसमें अच्छा परफॉर्मेंस किया था। अब यहां पर बाकी के पार्टीज ये कह रही हैं कि 2024 के लोकसभा पोल्स को देखते हुए कहीं ना कहीं बीजेपी ने यह कदम लिया है और यहां पर जो सेंट्रल सर्विसेज रूल है उसको अप्लाई कर दिया है चंडीगढ़ के ऊपर। और साथ ही साथ आपको पता ही है कि इस समय पंजाब के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था बीजेपी का, तो एटलीस्ट वो चंडीगढ़ में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाए इसलिए किया जा रहा है। वो बाकी के पार्टीज कह रही हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन बीजेपी का क्या कहना है, देखिए जो फॉर्मर चंडीगढ़ के एमपी रह चुके हैं सत्यपाल जैन, उनका कहना है कि पंजाब गवर्नमेंट ने अभी तक जितने भी पे कमीशंस की रिकमेंडेशन है उसको नहीं मानी अपने एम्प्लॉयज के लिए, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने एक झटके में जितना भी डिमांड था एम्प्लॉयज का उसको एक्सेप्ट कर लिया है, जिसकी वजह से एम्प्लॉयज का यहां पर फायदा होगा। पहले जितने भी सैलरीज होती थी, अलाउंसेज होता था, वो पंजाब पैटर्न पर दिया जाता था चंडीगढ़ के एम्प्लॉयज को, लेकिन अब यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट का पैटर्न है वो होगा और इसकी वजह से काफी फायदा मिलेगा, ऐसा यहां पर बीजेपी कह रही है। और इसकी वजह से कोई भी इंपैक्ट पंजाब के ऊपर नहीं आएगा, मतलब कि जो एम्प्लॉयज थे वैसा का वैसा रहेगा, यहां पर और कोई इंपैक्ट नहीं आने वाला है, ऐसा बीजेपी कह रही है। तो क्वेश्चन यह है कि बाकी की पार्टीज उसका विरोध क्यों कर रही हैं? देखिए इसका आपको कारण मिलेगा पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। आपको पता होगा कि पहले ये अनडिवाइडेड पंजाब इस तरह से कुछ हुआ करता था, यहां पर हिमाचल प्रदेश का कुछ एरिया, दो एरियाज आपको देखने को मिलेंगे, इधर नीचे दिल्ली रहा और हरियाणा पंजाब एक ही राज्य हुआ करते थे पहले, I am sure आपको पता होगा 1966 के पहले। लेकिन फाइनली 1966 में यहां पर एक रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आता है 1966 में, जिसमें यहां पर तीन स्टेट्स आप देख रहे हो, एक तो पंजाब यहां पर ऊपर हो गया, उसके बाद हरियाणा ये आप देख रहे हो, और यहाँ पर बीच में जो जंक्चर है ये है चंडीगढ़, ठीक है। तो जो चंडीगढ़ आप देखोगे तो यहाँ पर तीन रास्ते निकलते हैं, एक तो हिमाचल प्रदेश की तरफ जाता है, फिर पंजाब हो गया, और यहाँ पर नीचे हरियाणा आप देखने को मिल रहा होगा। तो ये जब एक्ट लाया गया था 1966 में, इसमें ये डिसाइड किया गया कि ये यूटी होगा। मतलब कहने का मतलब यूटी का क्या है, इसमें इसको गवर्न किया जाएगा बाय सेंटर, मतलब कि यहां पर जो जो गवर्न कौन करेगा, इस पे सेंटर गवर्न करेगा क्योंकि यूनियन टेरिटरी है। लेकिन जो लॉज इस पे अप्लाई होंगे चंडीगढ़ के ऊपर, वो लॉज होंगे जो पहले अनडिवाइडेड पंजाब हुआ करता था, उसका जो कानून था वही कानून चंडीगढ़ के ऊपर अप्लाई होगा। लेकिन गवर्न कौन करेगा, वो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। ये रास्ता निकाला गया उस समय। इनिशियली अगर आप देखोगे जो चीफ मिनिस्टर का जो टॉप ऑफिसर थे उस समय, वो चीफ कमिश्नर हुआ करते थे उस समय, जो कि यूनियन होम मिनिस्ट्री को रिपोर्ट करते थे। लेकिन आगे चलकर उनको एजीएमयूटी कैडर में शिफ्ट कर दिया गया। कहने का एजीएमयूटी आपने सुना होगा, जब आप आईएएस वगैरह पीसीएस का जो फॉर्म भरते हो सिविल सर्विसेज का, वहां पर आपको कैडर चुनना होता है। उसमें आपने देखा होगा ए क्या है, ये अरुणाचल प्रदेश, जी है गोवा, एम है मिजोरम, और बाकी के यूनियन टेरिटरीज, मतलब ये तीन राज्य और यूनियन टेरिटरीज, इनका एक कैडर था। जैसे कि उत्तर प्रदेश कैडर हो गया, आपका ट्रांसफर सिर्फ उत्तर प्रदेश के अंदर ही होता था, लेकिन एजीएमयूटी में इन सभी राज्य और यूनियन टेरिटरीज के अंदर आपका ट्रांसफर हो सकेगा। मतलब वो ऑफिसर्स एजीएमयूटी ऑफिसर्स कहलाते हैं। तो पहले क्या होता था, जो चंडीगढ़ के टॉप जो सबसे बड़े अधिकारी थे कौन थे, चीफ कमिश्नर थे। लेकिन आगे चलकर क्या किया गया, जो पंजाब के गवर्नर हो, होंगे, जो भी पंजाब का गवर्नर होगा, उनको कह दिया गया कि 1984 से आप ही एडमिनिस्ट्रेटर होगे शहर के। चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर किसको बना दिया गया, जो भी पंजाब का गवर्नर होगा। और आपको याद हो 1984 में क्या हो रहा था, काफी ज्यादा टेररिज्म जैसा माहौल हो रहा था पंजाब के अंदर, और उसको हटाने की जरूरत थी, इसलिए कदम लिया गया। और ये जो एडमिनिस ये जो एडमिनिस्ट्रेटर है कौन है, पंजाब के गवर्नर, उनको एडवाइस करने के लिए जो एडमिनिस्ट्रेटर होंगे वो आईएएस ऑफिसर्स होंगे। और वो आईएएस ऑफिसर्स कहां से आएंगे, एजीएमयूटी कैडर से आएंगे। तो आईएएस ऑफिसर जो आएंगे वो वो यहां पर सिर्फ एडवाइस करेंगे, मतलब कि जो गवर्नर हैं उनके एडवाइजरी के लिए वो काम करेंगे वहां पर। लेकिन बाकी के जितने एम्प्लॉयज हैं, मतलब ये जो मैंने आपको बताया कि 1966 का एक्ट था, उसमें ये था कि बाकी के जितने एम्प्लॉयज होंगे, जैसे टीचर्स हो गए, डॉक्टर्स हो गए, जितने भी चंडीगढ़ के होंगे, वो एम्प्लॉयज कहां से आएंगे, वो आएंगे 60% पंजाब से और 40% हरियाणा से। अब प्रॉब्लम यही है कि अभी जो रिसेंटली यहां पर नोटिफिकेशन आया है होम मिनिस्ट्री का, उसको अब क्या किया गया, उनको सेंटर सर्विसेज रूल्स के अंदर लाया गया है। तो बाकी पार्टीज का यह कहना है कि हो सकता है अब आगे चल के जो एम्प्लॉयज होंगे उनको बाहर से लाया जाएगा, उनको यह डर है। लेकिन अभी तक ऐसा सेंट्रल गवर्नमेंट ने नहीं कहा है कि हम बाहर से एम्प्लॉयज लाएंगे, लेकिन यहां पर बाकी पार्टीज का कहना है, भगवंत मान जी का कहना है कि बाहर से जो ऑफिसर्स हैं उनको चंडीगढ़ में ज्यादा लाया जाएगा, ये जो रूल चेंज किया गया है, इसीलिए यहां पर दोनों के बीच में आपको टसल देखने को मिल रहा है। ऑल्दो मैं बता दूं कि यहां पर इंपैक्ट हरियाणा के ऊपर भी आ सकता है, लेकिन क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हरियाणा इस समय बीजेपी के द्वारा गवर्न किया जा रहा है, तो वहां पर उनके द्वारा अभी के लिए कुछ नहीं बोला गया है। तो ये पूरा मामला हो गया। इसके अलावा मैं आपको बता दूं 2018 में भी ऐसा ही कंट्रोवर्सी हुआ था, जब चंडीगढ़ के जो डीएसपी हैं, deputy superintendent of police of Chandigarh, उनको डैनिप्स वाले कार्डर में लाया गया था। डैनिप्स क्या है, जो पुलिस ऑफिसर्स वाला कार्डर होता है, उसमें दिल्ली, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, दमन एंड दीव, दादरा नागर, तो ये जो है ना ये दैनिप्स वाला होता है, ठीक है। तो उसके अंदर लाया गया था, लेकिन उस समय कंट्रोवर्सी हो गई थी, काफी ज्यादा यहाँ पर आवाजें रेस की गई थी पंजाब के द्वारा, तो फाइनली उसको रद्द कर दिया गया था। अब देखना होगा कि ये जो मूव किया गया है क्या इससे वापस लिया जाएगा Central Government के द्वारा, नहीं, क्योंकि भगवंत मान जी ने तो कह दिया है कि यहां पर हम प्रोटेस्ट करेंगे सड़कों पर। देखते हैं क्या होता है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम यूनियन टेरिटरी की बात करें, क्या बता सकते हो इन चार में से ज्योग्राफिकल एरिया के टर्म्स में सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी कौन सा है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। और जैसा मैंने बताया, सबसे बढ़िया मौका है इस समय आपको यूपीएससी कोर्स लेने का, क्योंकि सिर्फ दस हजार में सोचिए आपको ट्वेंटी फोर मंथ्स की वैलिडिटी, यहाँ पर जो पूरा कोर्स है हजार से ज्यादा वीडियोस आप चेक कर सकते हैं हमारे वेबसाइट और ऐप पे जाके, और वहां पर कोड इस्तेमाल करिएगा अंकित फ्लैश, क्योंकि इससे आपको ये ऑफर मिल जाएगा। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.